तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, zhou Yuan यहाँ पर लूलियो को सप्रेस कर देता है और फाइनली वानजू के भी अंदर का गुस्सा जाग जाता है। अब आगे, अब इधर वानजू zhou Yuan पर अटैक करने वाले थे और zhou Yuan भी तैयार था। इनके सामने ये अपने हेवन मास्टर वाला जो पावर था, यानी कांगजुआन हेवन का पावर, उसे भी मोबिलाइज करता है। और इस दौरान लू लियो भी zhou Yuan पर अटैक करने को देखता है, पर सामने के स्पेस से जुआनजू बाहर निकल के आते हैं, जो कि लू लियो को सप्रेस करने लगते हैं। और इनके बगल में लेडी चीजिंग भी खड़ी थी, यानी zhou Yuan की बिग सिस्टर। अब इन सब माहौल को देखकर फाइनली सुप्रीम सॉवरिन जिगजायो को गुस्सा आता है और ये भी अपनी ऑरा रिलीज करने लगती है और चिल्लाती है कि तुम लोग बस करो, यहाँ पर पहले सैक्रेड रेस का बैटल है और तुम लोग फालतू में उलझे हुए हो। अब वानजू भी शांत हो जाते हैं और zhou Yuan भी शांत हो जाता है और जिगजायो के कहने पर कि हम तीनों इंचार्ज रहेंगे, मतलब कोई लीडर नहीं रहेगा। zhou Yuan भी स्माइल करता है। वैसे इसको लेडी जिगजायो से कोई प्रॉब्लम नहीं था, प्रॉब्लम था वानजू से, जो कि हमेशा से इसे सप्रेस करने को देखता है। अब वानजू वगैरह यहाँ से गायब हो जाते हैं। इनके जाने के बाद जुआनजू zhou Yuan के करीब आते हैं और स्माइल करते हैं कि सही किया, ये हमेशा से परेशान करता है। और युवान भी इन्हें thanks बोलता है कि आप बीच में आए ताकि लू लियो को आपने संभाल लिया। अब यहाँ पर लेडी जिगजायो थी और जाओ जुआनजू इस दौरान zhou Yuan से कह रहे थे कि अगली बार इस वानजू को मजा चखाते हैं। जिगजायो को अच्छा नहीं लगता है कि तुम तीनों, मतलब कांगजुआन ने क्या बंदे पाले हैं भाई। अब युवान इस दौरान पूछता है कि मास्टर क्यों नहीं आए? जिगजायो बता दिए क्योंकि वो कल्टीवेशन में जा चुके हैं। युवान समझ जाता है, मतलब वो ट्रिपल लोटस saint stage के लिए ब्रेक थ्रू करने वाले थे और अगर ऐसा हुआ तो कांग युवान ओमेगा श्राइन के चौथे प्राइम सॉवरिन बन जाएंगे और सैक्रेड रेस से फाइट करने में इन लोगों को भी आसानी होगी। अब इस दौरान जिगजायो कहती है तुमने उसके बारे में क्यों नहीं पूछा, मतलब ये सु युवे की बात करती। अब युवान भी पूछता है कि हाँ वो कैसी है। जिगजायो बताती कि जिस दिन तुम्हारा वेडिंग था वो ओमेगा माउंटेन पे चली गई ट्रेनिंग के लिए, और वो भी फॉरबिडन प्लेस में जहाँ पर लॉर्ड डोमेन एक्सपर्ट्स को जाना नहीं चाहिए। और वहाँ पर जाने का एक ही मतलब है, या तो इंसान पावरफुल बन के आता है या तो निपट जाता है, यानी सेंट बन जाएगा या तो नहीं वापस आएगा। पर zhou Yuan भी कहता है मुझे पता है वो कर सकती है। जिगजायो भी कहती है उम्मीद यही है। इसके बाद जिगजायो भी यहाँ से गायब हो जाती है। अब यहाँ पर युवान अपने मम्मी पापा से बात करता है और बोलता है कि आप ध्यान रखो, मुझे कुछ जिम्मेदारियां निभानी है। zhou Yuan उस बाउंड्री की तरफ फिर से देखता है जहाँ पर yaoyao ने खुद को सील कर लिया था और फिलहाल यहाँ से ये भी निकल जाता है। और फिलहाल युवान यहाँ पर जो कांगजुआन हेवन की टीम्स थी उन्हें इकट्ठा करने लगता है। और क्योंकि ब्लेसिंग्स टावर्स ये एक साल से खुला था तो कांगजुआन हेवन के लोगों का स्ट्रेंथ अब काफ़ी बढ़ चुका था। अब यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और black water the blessings tower को दिखाया जाता है और zhou Yuan यहाँ पे आ चुका था। बहुत सारे लोग इसे रेस्पेक्ट दिखाते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे लॉर्ड डोमेन एक्सपर्ट्स को देखा जा सकता था और ये देखता है यहाँ पर Chu King, Li Chunjun, sect master King Yang, heavenly sovereign sword, venerable Gujing सभी थे, पर अभी कोई भी सेंट लेवल पे नहीं पहुंचा था। इसको ज़्यादा उम्मीदें ChuQing और Li Chunjun से थी। फिलहाल दोनों थर्ड लॉ डोमेन स्टेज के पीक पर थे, बट सेंट लेवल पे नहीं पहुंच पाए थे। और युवान अब इन्हें सैक्रेड रेस के बारे में बताता है, वो जो सब डोमेन्स क्रिएट कर रहे थे यहाँ पर आने के लिए। और युवान इन्हें बोलता है अब आप सभी लोगों को, यानी जो भी लॉ डोमेन पर है, मेरे साथ एक सब डोमेन पे चलना पड़ेगा जहाँ पर हम बैटल करेंगे। अब zhou Yuan इन्हें लेकर यहाँ से गायब सा हो जाता है, जो कि एक सी डोमेन स्पेस की तरफ बढ़ता है। सबसे ऊपर में zhou Yuan, सुप्रीम सॉवरेन वानजू और जिग जायो खड़ी थी। और फिलहाल ये लोग स्पेस डिवाइड कर रहे थे कि कौन सा स्पेस कौन डिफेंड करेगा। और जिगजायो सीधा कहती है युवान से कि जहां भी तुम्हें सैक्रेड रेस वाले मिले मार दो, क्योंकि हम उन्हें ज़्यादा देर तक रोक नहीं पाएंगे। युवान हैरान था, मतलब क्या बात है, क्योंकि इनका मानना यही था कि वो लोग बहुत स्ट्रांग है, कितनों को रोकोगे। अब जिगजायो बताती है क्योंकि हमें जितना इन्फॉर्मेशन है सैक्रेड गॉड ने उनकी मदद की है, तो इस बार वो काफ़ी स्ट्रांग होंगे। और मौके का फ़ायदा ये लोग इसलिए उठा रहे थे क्योंकि उनको इन्फॉर्मेशन था कि थर्ड गॉड फिलहाल डीप स्लम्बर में है। और जिगजायो ये भी कहती है कि अगर ऐसा कुछ हो गया, मतलब हम बैटल ना कर पाए, यानी वो लोग ज़्यादा स्ट्रांग रहे, तो कांगजुआन हेवन के लोगों और इवन थर्ड गॉड को हमें यहाँ से लेके जाना पड़ेगा। और ये वर्स्ट केस है अगर ऐसा हो गया तो। zhou Yuan के अंदर इमोशंस बहुत ज़्यादा ही जाग रहे थे। zhou Yuan के थोड़ी दूर पर जुआनजू भी खड़े थे और चेहरे पर एक स्माइल तो था, पर इस बार वो भी थोड़े सीरियस थे और zhou Yuan को सांत्वना देते कि इतना भी आसान नहीं है हमारे रहते हुए कि वो लोग कांगजुआन हेवन में प्रवेश कर जाए। युवान भी कहता है उम्मीद यही करता हूँ। और फिलहाल zhou Yuan एक टीम लेकर एक पर्टिकुलर स्पेस में यहाँ पर पहुंच चुका था और इस जगह पर ये छः महीने तक वेट करते हैं और फाइनली सैक्रेड रेस की टीम यहाँ पर अब प्रकट होने लगती है। पहला बैटल शुरू हो चुका था और इस बार जो सैक्रेड रेस के बंदे आए थे ज़्यादातर इनिशियल लॉ डोमेन स्टेज पे थे, तो zhou Yuan की टीम इन्हें ईजिली हरा देती। पर जैसे जैसे पीछे से बंदे आ रहे थे वो काफ़ी स्ट्रांग आते जाते और वॉर की इंटेंसिटी बढ़ते जाती। zhou Yuan इस समय क्रॉस लेग्ड बैठा था और इस समय आसपास के स्पेसेस को भी फील कर सकता था कि कहाँ कहाँ पर सैक्रेड रेस वाले आए हैं। और इन एक महीनों में कई बार इनका सैक्रेड रेस से बैटल हो चुका था और युवान की टीम की तरफ से पांच लॉ डोमेन एक्सपर्ट मारे जा चुके थे, जो कि कुछ समय पहले ही अभी लॉ डोमेन एक्सपर्ट बने भी थे। पर युवान भी जानता था कि भाई वॉर तो क्रूएल होता ही है। इधर जुआनजू फिर से इसके सामने प्रकट होते हैं कि तुम अभी से अपसेट हो रहे हो, ये तो अभी शुरुआत है। और ये लोग अंदाजा लगा रहे थे कि शायद एक दो महीने और उसके बाद उनकी तरफ से जो सेंट एक्सपर्ट होंगे वो भी आना शुरू हो जाएंगे। और जुआनजू भी सीरियस थे कि अगर वो लोग सेंट लेवल के बंदे भेजें तो हमारी तरफ टोटल आठ लोग हैं जो कि सेंट लेवल पे हैं, पता नहीं क्या होगा। और ये भी बताते कि बाकी जो हेवन से हमारे वहाँ पर सिचुएशन तो और ज़्यादा टफ है, तो बाकी सेंट हमें मिल भी नहीं पाएंगे, यानी हमारे पास बस आठ ही सेंट है कांगजुआन हेवन के लिए। और जुआनजू को अब समझ में आता है कि जब हम लोग सैक्रेड किलर एरे को यूज़ करते थे उसके वजह से सैक्रेड रेस वाले आ नहीं पाते थे, पर अब इन सब डोमेन्स के थ्रू ये डायरेक्ट आ रहे हैं और कितने पावरफुल हैं, अब हमें पता चल रहा है। अब ये बैटल चलते रहता है और दो महीने और निकल जाते हैं और अब दो महीनों के बाद सेंट एक्सपर्ट जो थे वो आने लगे थे कि असली बैटल अब शुरू हो रहा था। तो बैटल शुरू हो चुका था और जो भी zhou Yuan की तरफ से सेंट एक्सपर्ट्स थे, यानी कि जुआनजू, वानजू वगैरह, अब इस बैटल में इन्वॉल्व हो चुके थे। पर zhou Yuan फील कर रहा था कि ये सैक्रेड रेस वाले उतना ज़्यादा अटैक नहीं कर रहे हैं, कुछ तो गड़बड़ है। इस दौरान दस दिन और बीत जाते हैं और सैक्रेड रेस और ज़्यादा पावरफुल अटैक अब करने लगते हैं। तो zhou Yuan की टीम टोटल आठ सब स्पेसेस में बैटल कर रही थी। जैसे एक में zhou Yuan था, दूसरे में जुआनजू, तीसरे में वानजू, पर एक जो सब स्पेस था वो धीरे धीरे डिम होने लगता है और धीरे धीरे करके सभी सब स्पेसेस अब डिम होने लगते हैं। zhou Yuan वहाँ जाना चाहता था, हेल्प करना चाहता था, पर यह कर नहीं पा रहा था। और जहाँ पर zhou Yuan था यह सबसे इंपॉर्टेंट लोकेशन था, तो यहाँ पर इसा, इसका रहना बनता था। दस पंद्रह दिन और निकलते हैं और सैक्रेड रेस अब फुल अटैक करने लगा था। पहले थोड़े डिफेंसिव थे ये लोग, अब पर अभी पूरी तरह से अटैकिव। जुआनजू और बाकी लोग भी इसके आसपास खड़े थे और ये काफ़ी चिंतित थे, थोड़े थोड़े सभी इंजर्ड भी थे। बहुत सारे लॉ डोमेन एक्सपर्ट भी आ चुके थे जो कि कुछ कुछ सब स्पेसेस को संभाल रहे थे। अब zhou Yuan Li Chunjun वगैरह से फिर से मिलता है जो कि अलग अलग सब स्पेसेस में थे और छः महीनों बाद इनके शायद मुलाकात हो रही थी। लूलू जो कि काफ़ी प्योर और इनोसेंट थी, अब पहले से ज़्यादा शांत दिख रही थी और zhou Yuan सबको बताता भी है कि यार सिचुएशन फिलहाल निकलते जा रहे हैं हाथ से। और ये बोलता है कि यहाँ पर तो मैं खड़ा रहूंगा ही क्योंकि कोर एरिया में zhou Yuan था और इसके पीछे में कांगजुआन हेवन का स्पेस था, तो उनको अंदर एंटर तो नहीं करने दे सकता क्योंकि इसके पीछे फिर हमारी फैमिलीज वगैरह है। बाकी लोग भी हाँ में सर हिलाते हैं, यानी जो लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स थे कि हम भी पीछे नहीं हटेंगे। इस दौरान समय बीतते जाता है और स्पेस में फिर से डिस्टॉर्शन होता है और सामने से एक के बाद एक पावरफुल बंदे सैक्रेड रेस के यहाँ पर प्रकट होना शुरू हो जाते हैं और एक आवाज़ गूंजती है, अच्छा तो हेवन मास्टर zhou Yuan यहीं पर है। zhou Yuan सामने में एक ब्लैक आर्मर में एक बंदे को देखता है और ये बंदा डबल लोटस सेंट एक्सपर्ट था और इसके बारे में zhou Yuan को कुछ पता भी नहीं था और इसके आसपास भी शायद सात आठ या नौ सेंट एक्सपर्ट्स ही थे। और ये अपना नाम बताता है कि इसका नाम यांगजू है और ये सैक्रेड रेस से है और ये बोलता है कि मैंने तुम्हारा नाम काफ़ी सुना है और मुझे लगा था तुम अपने लोगों को लेकर भाग गए होगे। zhou Yuan भी हंसता है कि अरे मैं ऐसे कैसे चला जाता, तुम्हारा सर भी तो लेके जाना है। यांगजू भी कहता है फिर तैयार हो जाओ। अब यांगजू अपने सर को ऐसा निकाल देता है और zhou Yuan से बोलता है ये लो। zhou Yuan हंस के कहता है अरे मैं खुद लेके जाऊंगा, टेंशन मतलब। यांगजू भी हंसता है कि फिलहाल तुम कांगजुआन हेवन में हो नहीं तो वहाँ के हेवन मास्टर पावर्स को यूज़ नहीं कर पाओगे और तुम वन लोटस सेंट पे हो और मेरे सामने। zhou Yuan फिर भी बोलता है लेकिन मैं एक बार ट्राई करना चाहूँगा। यांगजू को भी गुस्सा आता है कि सभी को मार दो। अब इस समय जुआनजू हो जुआनजो और बाकी भी जो सेंट्स थे सभी इस बैटल में भिड़ जाते हैं और ये था एक लार्ज स्केल का बैटल। अब यांगजो zhou Yuan के सामने प्रकट होता है और यहाँ पर बैठ जाता है। युवान से ये फाइट भी नहीं करता और यह स्माइल करता है, अपनी ऑरा से एक रेड चेस बोर्ड बनाता है जिसको कि हेवनली चेस बोर्ड कहते हैं। ये एक सेंट ऑब्जेक्ट था और ये बोलता है जैसे मैं इस जगह में प्रकट हुआ ये पूरा जगह ही चेस में बदल चुका है और तुम और मैं एक एक चेस प्लेयर हैं और बाकी लोग हमारे प्यादे हैं। अब इसमें जो 18 जो चेस के प्यादे थे वो ज़्यादा चमक रहे थे, जैसे युवान के साइड के जो सेंट एक्सपर्ट्स थे और इस बंदे के साइड के जो चेन सेंट एक्सपर्ट्स थे वो ज़्यादा चमक रहे थे। और यांगजो हंसता है कि तुम ये मुझे हरा नहीं पाओगे क्योंकि एक ट्रिपल लोटस सेंट का ही बंदा इसे तोड़ सकता है बाई फोर्स, तो तुम्हें इसे खेलना पड़ेगा। यांगजो सीधा बोलता है कि बाकी लोगों ने तुम्हें अंडर एस्टिमेट किया था इसलिए वो हार गए, पर मैं शुरुआत से ही तुम पे फुल पावर यूज करूंगा। zhou Yuan भी कहता है ये तो मेरे लिए गर्व की बात है। और zhou Yuan लेकिन एक चीज़ बोलता है यार रूल्स तो तुम ही बना रहे हो। यांगजो स्माइल करता है कि भाई गेम मेरा है तो रूल मेरे ही रहेंगे, इस दुनिया में कुछ भी फेयर नहीं है। zhou Yuan कहता है वैसे भी मैं इस गेम में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं तो इसे पलट के फेंक दूँ। और इस दौरान zhou Yuan अपने युवान ब्रश को बाहर निकालता है और युवान ब्रश पे इसके एंशिएंट ड्रोन्स चमकने लगते हैं। यांगजो भी हैरान था कि तुम रूल बदलना चाहते हो और ये फील करता है कि ये जो इसका ब्रश है ये इतना पावरफुल है कि इसके चेस बोर्ड को भी कोरोड कर सकता है। खास करके युवान जो जेनेसिस रून्स यूज कर रहा था वो अलग लेवल पे थे। अब यांगजो इस दौरान चेस बोर्ड पर हल्का सा अपना एक हाथ क्लिक करता है और एक जो लॉ डोमेन एक्सपर्ट था यानी लॉ डोमेन का जो चेस का पीस था वो तुरंत ही सेंट लेवल पे बदल जाता है। हालांकि जिस एक्सपर्ट को इसने टच किया था अपने चेस में उसका पावर लॉ डोमेन पर ही था, बट दिखने में सेंट एक्सपर्ट के जैसा हो गया था। तो धीरे धीरे यांगजो अपने चेस बोर्ड का फायदा उठाता है और सभी के पावर्स को बराबर कर देता है। पर युवान इस दौरान अपने युवान ब्रश से चेस बोर्ड पर अटैक कर देता है। इस दौरान ये जो बैटल चल रहा था यहाँ पर कांगजुआन हेवन के जो लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स थे वो खून की उल्टी करने लगते हैं और वहीं दूसरी तरफ सैक्रेड रेस वाले इन्हें देखकर हंस रहे थे। और यहाँ पर सैक्रेड रेस में एक लड़की थी जिसका पावर अचानक से saint stage पे पहुंच गया था और यही कई सारे लॉ डोमेन एक्सपर्ट को हरा रही थी। किंग यू वगैरह इसे देखते यानी इस लड़की को कि अचानक से कैसे सेंट लेवल पे पहुंच गई और काफ़ी रूथलेस थी, बहुत सारे लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स को सीधा सीधा रूथलेसली अटैक कर रही थी। इधर चू किंग, किंग यांग और बाकी लोग मिलकर इसे रोकने को देखते हैं और क्योंकि अब चू किंग भी किंग यांग के बराबर के पावर लेवल पे था तो ये इस कंधों के साथ कंधे मिला के बैटल कर सकते थे। तो टोटल ये पांच लोग मिलकर अपने पावर को यूज करने जाते हैं और अपने लॉ डोमेन को एक्सपेंड करते हैं और सभी अपने पांचों लॉ डोमेन को मानो गला रहे हो और फ्यूज कर रहे हो ताकि इस सेंट को यानी जो लेडी प्रमोट हुई थी सेक्रेड रेस की इसे रोक पाए। और इन लोगों ने ChuQing वगैरह को पीछे रहने को मजबूर कर दिया था और ये लोग कोई और नहीं जो सेक्ट मास्टर थे पांचों सेक्ट के यानी कि King Yang, Zhang King You, वनरेबल गूजिंग, स्वॉर्ड सेक्ट के मास्टर एक और कोई थे, पर ये जो लड़की भी थी ये काफ़ी फियर्स थी। ये सीधा सेक्ट मास्टर किंग यांग और गूजिंग के सीधा थ्रोट को पकड़ लेती है एक एक हाथों से। हालांकि उनके पावर से भी ये इंजर्ड तो होती है और इसका सेंट लोटस थोड़ा सा बिखर सा जाता है और ये अपने टेरिफाइंग सेंट पावर से सैन किंग्स ही हो या बाकी लोग इन्हें जलाने से लगती है। पावर इतना फियर्स था कि चाहे सेक्ट मास्टर किंग यांग हो या हेवनली स्वॉर्ड, सभी लोग खून की उल्टी करने लगते। दूर खड़े ChuQing, Li Chunjun, जोकी किंग you और बाकी लोग एकदम ब्लैंक हो जाते हैं क्योंकि ये इनके सेक्ट मास्टर्स थे जो कि फिलहाल अब अधमरे से हालत में थे या बोले तो धीरे धीरे खत्म हो रहे थे। उनकी बॉडी और ब्लड ऐसा हवा में मिक्स हो चुका था। ChuQing को काफ़ी बुरा लगता है, ये किंग यांग को याद करता है जो कि इसके एक फादरली फिगर के समान थे कि ओल्ड मैन तुम क्या सोच रहे थे, आप तुम पहले ही काफ़ी ओल्ड हो चुके थे, तुम्हें क्यों ऐसा हीरो के जैसा मरना था और आप मुझे लेजी बोल करके इस बैटल में भाग लेने नहीं दिए। लूलू वगैरह तो रोने लगती है क्योंकि इनकी मास्टर मर चुकी थी। चुनचुन एकदम शांति से खड़ा था क्योंकि ये स्वॉर्ड सीकर सेक्ट का था और इसके स्वॉर्ड मास्टर मारे जा चुके थे और मन ही मन बोलता है गुड बाय। अब यहाँ पर ये जो लेडी थी ये ChuQing और Li Chunjun की तरफ पड़ती है कि तुम दोनों काफ़ी सुंदर दिख रहे हो, अगर बाकियों को मार दो तो मैं तुमको जिंदा रहने दूंगी। अब इधर किंग चान को गुस्सा आता है कि मैं भी देखना चाहूंगी, पर इधर Li Chunjun ये सामने खड़ा था और ये गुस्से में बोलता है मैं भी देखना चाहूंगा कि एक सेंट कितना पावरफुल होता है। और ये जो सेंट थी ये हंसती है कि मतलब अब तुमको भी मरना ही है और एक रेड पाइथन हो रहा ये रिलीज करने लगती है। अब ये जो पावर था ये Li Chunjun और ChuQing पर फोकस था। पाइथन काफी तेजी से आगे बढ़ता है और इसका स्पेस इतना बड़ा था यानी पेट बोल सकते हो, जो कि ChuQing, Li Chunjun और बाकी सभी को निगल सकता था। वहीं दूसरी तरफ यांगजू को दिखाया जाता है जो कि स्माइल कर रहा था क्योंकि चेस बोर्ड पर किंग यांग वगैरह की जो औरा थी वो डिम हो चुकी थी और धीरे धीरे वो गायब भी हो चुके थे। zhou Yuan ये चीजें देख रहा था पर ज्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं दिखाता, पर zhou Yuan ये दिखाए या ना दिखाए किंग यांग के लिए बहुत रेस्पेक्ट था इसके अंदर और वो इसके सामने अब मारे जा चुके थे। अब zhou Yuan गुस्से में यांगजू की तरफ देखता है कि मैं तुम्हें यहीं दफन करूंगा। यांगजू हंसता है, यांगजू हंसता है और कहता है कि अब बैटल में मेरा अपर हैंड है, तुम कुछ भी नहीं कर सकते। और ये इशारा करता है कुछ लोगों पर चेस बोर्ड की तरफ दिखा के कि ये लोग मरने वाले हैं और ये लोग थे ChuQing, Li Chunjun, Zhao King you, King Chan और बाकी लोग। इधर ChuQing पलटता है और किंग चान वगैरह से कहता है तुम लोग लौट जाओ, हम देखते हैं इन्हें। चुनचुन तैयार था क्योंकि ये अपने पावर को देखना चाहता था और अपने स्वॉर्ड को और ज्यादा शार्प करना चाहता था एक सेंट से फाइट करके। लुलु इस दौरान रोती है और बगल में ChuQing भी खड़े थे। अगर दोनों फेल हुए तो मारे जाएंगे, नहीं तो यहाँ पर ये लोग बच जाएंगे। चुनचुन अपने तलवार को निकाल के तैयार था और एक स्वॉर्ड कराई इस पर ये फोकस करने लगता है। ChuQing के बाल आने लगते हैं पर ये अलग तारों की तरह चमक रहे थे और इनका जो फेमस आता है अटैक था शटल अटैक, उसको ये बनाने लगते हैं। इतना ज़्यादा ये पावर यूज़ कर रहे थे कि इनकी फिजिकल बॉडी भी मानो इसे संभाल ना पा रही हो, हड्डियाँ चरमराने लगती है। और दोनों फिलहाल अपना स्वॉर्ड अटैक और दूसरा सटल अटैक यहाँ पर भेज देते हैं और इसे रिलीज करके दोनों के चेहरे पर एक अलग स्माइल था और दोनों की आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगता है क्योंकि इतने वीक हो चुके थे ये। अब ये दोनों लाइटें जा करके उस पाइथन से टकराती है। पाइथन भी काफ़ी पेन फील करता है और धीरे धीरे स्पेस में गायब हो जाता है। वो जो लड़की थी होंगलिंग, जो कि फीमेल सेंट अचानक से बनी थी, वो भी एकदम फ्रीज हो जाती है। इसे विश्वास नहीं होता है कि मेरे सेंट पावर को इन्होंने कैसे डिसॉल्व कर दिया। क्या लॉर्ड ओमेन स्टेज का बंदा ऐसा कर सकता है? और ये दोनों लाइट्स अभी गायब नहीं हुई थी, ये सीधा इस पाइथन को खत्म करने के बाद इसकी तरफ बढ़ते हैं। होंगलिंग फिर से कुछ डिफेंस बनाती, कुछ पाइथन्स बनाती ताकि इन्हें ब्लॉक कर सके। फाइनली इन्हें डिसॉल्व भी कर देती और एक चैन की सांस लेती क्योंकि नीचे जो बंदे थे वो ऐसा हवा से नीचे गिर रहे थे और बेहोश हो चुके थे। और ये चैन के साथ इसलिए भी ले रही थी कि अगर ये saint stage पे पहुंच जाते तो अलग ही एबनॉर्मल बंदे थे। और यांगजू भी इधर कहता है ये दोनों काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और ये युवान से कहता है लगता है तुम्हारे अलावा ये दोनों बहुत टैलेंटेड थे कांगजुआन हेवन में, है ना? जाविवान कहता है वो हारे नहीं है। यांगजू कहता है लेकिन उन्होंने अपने लॉर्ड डोमेन को एक्सप्लोड कर दिया है तो अब उन्हें कोई नहीं बचा सकता। जाविवान कहता है वो खुद खुद को बचा सकते हैं। और ये यांगजू से कहता है वो मेथड तुम्हें भी पता है बट तुम कहना नहीं चाहते हो, मतलब अगर वो सेंट लेवल पे पहुंच जाए तो ये चीजें गायब हो जाएंगी। यांगजू एकदम फ्राउन हो जाता है कि बकवास बंद करो, saint stage पे वो तो मर रहे हैं। जाविवान कहता है वो जो तुम्हारी पार्टनर थी वो इस चीज़ को फील नहीं कर सकती, पर तुम कर सकते हो कि उनकी सांस अभी भी चल रही है। पर यांगजू कहता है कितना देर, दस सेकंड वो जिंदा रहेंगे, वो दस सेकंड में तुम ये कह रहे हो कि वो saint stage पे पहुंच जाएंगे। जाविवान हंसता है कि उनके टैलेंट को और उनके पोटेंशियल को मैं जानता हूँ, वो लिमिटेड इसलिए थे क्योंकि हमारे कांगजुआन हेवन में कुछ नहीं था और अभी उतनी स्ट्रांग नहीं थी, पर ब्लेसिंग्स टावर मैंने बना करके वो काम भी उनके लिए कर दिया है, तो मुझे उन पर विश्वास है। अब एक सेंट पावर चारों तरफ फैलने लगता है और ली किंगचन, जू किंग you और बाकियों को इसमें अपने पावर में फंसा लेता है। ये वही लड़की होंगलिंग थी और किंग यू को देखकर ये तो काफी प्रभावित होती कि क्या ही सुंदर लड़की है। किंग यू अपने लॉर्ड डोमेन को यूज कर रही थी पर यहाँ से निकल नहीं पा रही थी और ये अपने लॉर्ड डोमेन को जलाने को देखती और होंगलिंग कहती कि तुम लोग कांगजुआन हेवन के फ्यूचर हो ना, पर अब यहाँ पर मारे जाओगे। और फिलहाल ये अपने पावर को और ज्यादा बढ़ाती है किंग यू, किंग चैन और बाकियों को मारने के लिए। पर अचानक से एक शार्प लाइट सी चमकती है जो कि ये जो पाइथन में ये लोग फंसे हुए थे इन्हें काटने लगती है। होंगलिंग का नजर उधर की तरफ जाता है जहां से पावर आया था और ये हैरान थी क्योंकि वहां पर दो लोग खड़े थे और इसे पता भी नहीं चला था। अब चुनचुन तो बेहोश, मतलब इसकी आंखें नहीं थी, पर ये ChuQing के ऑरा को फील कर सकता था और ChuQing तो इसे देख ही सकते थे। तो दोनों फिलहाल सेंट लेवल पे पहुंच चुके थे और ChuQing की नजरें इस फीमेल सेंट पर अब फोकस थी और दोनों एक साथ कहते हैं कि हम मरे नहीं हैं। अब यहाँ पर कांगजुआन हेवन के जो लॉर्ड ओमेन एक्सपर्ट्स थे वो अलग ही खुश थे और वहीं सैक्रेड रेस के जो लॉर्ड ओमेन एक्सपर्ट्स थे उनका चेहरा देखने लायक था और सबसे गंदा होंगलिंग का चेहरा था।
दोनों के ऊपर ये सेंट लोटस को देख सकती थी, पर इसे ऐसा लगता है कि इसका इल्यूजन है, पर धीरे धीरे इसे समझ में आ चुका था और इसे पता था कि ये जो saint stage पे है वो चेस बोर्ड के पावर से बनी है। एक सेंट को तो ये हरा नहीं सकती और सामने दो रियल सेंट्स थे अब, और फिलहाल ये अब पीछे हटने लगती है। Li Chunjun इस दौरान अपने स्वॉर्ड की को फोकस करता है और एक स्वॉर्ड सील बनाता है। पहले से ज़्यादा ये पावरफुल था और ज़्यादा ही शार्प था और मानो ये स्वॉर्ड की किसी भी स्पेस को, किसी भी डिफेंस को भेद सकता था। और ये और इतना फियर्स था कि होंगलिंग को पूरा ब्लास्ट कर देता और ये काफ़ी पीछे जाके गिरती। इसके बॉडी पर जो सेंट लोटस बना था वो धीरे धीरे गायब होने लगता। इधर होंगलिंग और पीछे हटने को देखती, पर ChuQing यहाँ पर अपने टकले को खुजा रहे थे और सेंट पावर को इकट्ठा करते हैं और इस बार ये एक गोल्डन शटल बनाते हैं। शटल ज़्यादा बड़ा नहीं था, एक आधी इंच के आसपास होगा, पर इसमें एंशिएंट ड्रोन्स के पावर मानो मिक्स थे। होंगलिंग इस पावर को देखकर भागने को देखती है और इसे ChuQing golden light saint shuttle कहते हैं। होंगलिंग जो कि भाग रही थी और इससे जाकर के ये गोल्डन शटल टकराता है और ये ब्लड की उल्टी करने लगती है। इस लड़की के चेस्ट में अब एक होल हो चुका था और जो इसका सेंट लोटस था वो और ज़्यादा डिम होने लगता है और ये चिल्लाती है कि लॉर्ड यांगजू मेरी रक्षा करिए। पर जब तक ये कुछ कर पाती, Li Chunjun अचानक से आगे आता है और कहता है मेरी तलवार को एक सेक्रीफाइस चाहिए क्योंकि मेरे मास्टर्स मारे गए। होंगलिंग भागने लगती है, ये कितना भी तेज भागे पर वो स्वॉर्ड लाइट इससे ज़्यादा फास्ट था और सीधा इसके सर को काट देता है। और इधर यांगजू का चेहरा देखने लायक था। पहले यांगजू एक शिकारी बन रहा था, पर अपने ही दाव में मानो ये फंसते जा रहा था। अब हेवनली चेस बोर्ड का एक अलग इफेक्ट था, क्योंकि यांगजू की टीम कमजोर पड़ रही थी, तो zhou Yuan यहाँ पर एक मिस्टीरियस फोर्स मानो इसकी पावर को बढ़ा रहा हो, ऐसा ये फील करता है। और zhou Yuan एकदम शांत आवाज में बोलता है अब समय आ चुका है कि हम चीज़ों को सेटल कर लें। तो गाइस स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं और शायद 35 एक चैप्टर बचे हैं, तो मान के चलो 2 से 3 दिन में ख़त्म हो जाएंगे। मिलते हैं फिर कल एक नए video के साथ।